चलिए दिखाइए, बुक दिखाइए। क्वेश्चन नंबर 12, और दोनों में ही है ये क्वेश्चन। जो program के बच्चे अगर देख रहे हैं तो program में भी है, ऑनर्स के बच्चे देख रहे हैं ऑनर्स में भी है, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर 12, क्वेश्चन में क्या कहता है, हम एडजस्टमेंट एक एक करके। सबसे पहला काम क्या होता है, पीसी निकालना। तो हम पीसी निकालेंगे सबसे पहले। और सर पीसी निकालने के लिए तो क्वेश्चन में कहता है a new company P and Q company, एक पी, एक कंपनी है पी एंड क्यू कंपनी है, पी एंड क्यू लिमिटेड, एक न्यू कंपनी है, ध्यान रखना है इसको। और हमारे पास पहले ही एक पी एंड क्यू लिमिटेड अलग-अलग कंपनी है। और ओल्ड कंपनी की बात करें तो एक पी लिमिटेड है और एक क्यू लिमिटेड है, ये दो कंपनी है, ठीक है ना। और इन दोनों कंपनी को जोड़ दिया गया, इन दोनों कंपनी को जोड़ दिया गया, और जैसे ही इन दोनों कंपनी को जोड़ा गया तो एक नई कंपनी बन गई जिसका नाम क्या रखा गया, P Q limited. Same Vodafone और आइडिया, दो अलग-अलग पुरानी कंपनी और एक नई कंपनी बना दिया गया जिसका नाम रख दिया गया वी आई। तो जब कभी भी दो कंपनी जुड़ जाए आपस में और एक नई कंपनी बन जाए उसको बोलते हैं मर्जर, उसको बोलते हैं मर्ज हो जाना, क्योंकि दोनों कंपनी आपस में क्या हो गई, मर्ज हो गई। तो आगे क्वेश्चन में, क्योंकि एग्जाम में देखो यहाँ पे तो हेडिंग भी डला हुआ है कि नेचर amalgamation मर्जर, एग्जाम में थोड़ी ना आएगा नेचर amalgamation मर्जर, आपको समझना होगा। जब ऐसा सिचुएशन मिले, वोडाफोन आइडिया का एग्जाम्पल याद रखना, आप समझ जाना ये तो मर्जर वाला क्वेश्चन है। कहता है कि यहाँ पे 1/4/2020 में acquire P limited and Q limited authorise capital 15 lakh रुपए का divided into 10 rupees each. और हुआ ये कि जो ये कंपनी है और ये कंपनी है, इन दोनों कंपनी को खरीद लिया किसने, इस कंपनी ने खरीद लिया और ऑथराइज कैपिटल बोला कि हम अपने कंपनी का रखेंगे। कितने लाख रुपए का? रुपीस फिफ्टीन लाख। अब एक बात समझिएगा, ऑथराइज कैपिटल और इशूड कैपिटल आपका डिफरेंस होता है दोनों में। तो अभी ये नहीं पता चला कि हम इसको कितना देंगे और इसको कितना देंगे, ये बात नहीं पता चला। अभी तो इसने बोला कि हमारी कंपनी का जो रहेगा वो कितना रहेगा, हमारी कंपनी का पंद्रह हजार। अभी तो इससे इसने बताया है, ठीक है, पंद्रह लाख। दस रुपए का डिवाइड करेंगे। The terms of condition acquisition as was under, कहता है the P limited was consider worth ग्यारह लाख पचास हजार डिस्चार्ज बाय सत्तावन हजार पांच सौ share twenty rupees each. P limited जो है इस कंपनी ने बोला कि भाई मेरा जो पीसी होगा, मेरी जो वैल्यू लगनी चाहिए वो लगनी चाहिए ग्यारह पचास, ग्यारह लाख पचास हजार, समझे। सेम ऐसे क्या कहता है, क्यू लिमिटेड की बात करते हैं और बदले में इसको देंगे सत्तावन हजार पांच सौ शेयर। इसको जो दिया जाएगा इक्विटी शेयर दिया जाएगा, कितने, सत्तावन हजार पांच सौ, और कितने का, बीस रुपए का। लेकिन सर हमारी कंपनी का जो शेयर्स है वो तो दस का है, लेकिन इसे बीस रुपए का दे रहे हैं, मतलब हमने उसको प्रीमियम पे किया है। मल्टीप्लाई करिए, क्या आता है, क्या आता है बताइए, ग्यारह लाख। तो इसका पीसी तो निपट गया। तो देखो क्वेश्चन कितना इजी बन गया, पीसी निकालना नहीं पड़ रहा। आगे कहता है सर क्यू लिमिटेड बोलता है मेरी वैल्यू है पांच लाख पचास हजार। इसने बोला मेरी वैल्यू कितनी है, पांच लाख पचास हजार। तो सर अगर इसकी वैल्यू पांच लाख पचास हजार है तो इसको क्या देंगे हम, बोला मुझे भी चाहिए सत्ताईस हजार पांच सौ बीस रुपए का। तो इक्विटी शेयर कैपिटल दे दिया सत्ताईस हजार पांच सौ और एक शेयर दिया गया बीस रुपए का। तो ध्यान दे तो क्या आ गया, साढ़े पांच लाख। अब मैं पूछना चाहूंगा मेरे पास ऑथराइज कैपिटल कितने थे, डेढ़ लाख, पंद्रह लाख रुपए का था, है ना, ये एक जीरो और लगा दिया। तो सर इसके अंदर से वो कितना दे चुका है, फाइव सेवन फाइव डबल जीरो और एक जीरो और, और कितना दे चुका है सर, सत्ताईस पाँच सौ और एक जीरो और। इसका मतलब आप ध्यान से देखो तो पंद्रह लाख में से वो आठ लाख रुपए दे चुका है, सात लाख रुपए का अभी भी इसके पास रिजर्व ऑथराइज कैपिटल में पड़ा हुआ है। समझ रहे हो बात को, ठीक है ना, यहां तक। चलिए, यानी इन दोनों का पीसी तो दे ही रखा है। लिक्विडेशन एक्सपेंस कितना है हमारा, दस हजार, paid by P and Q limited. Sir ये कंपनी बायर कंपनी देने के लिए तैयार है लिक्विडेशन एक्सपेंस कितने का, दस हजार। तो सर गुडविल ही होगा, देखेंगे। और आगे कहता है बारह हजार equity share P and Q limited were issue to the public बीस रुपए का। देखा यहाँ पे आठ लाख था ना, तो सात लाख शेयर क्या थे यहाँ पे बचे हुए, साढ़े आठ आ रहा है तो छह पचास होगा ना, तो छह पचास बचे हुए हैं, छह पचास बचे हुए हैं इसके पास शेयर है। छह पचास यानी मैं नंबर की बात कर लूं तो पैंसठ हजार शेयर बचे हुए हैं, है कि नहीं? पैंसठ हजार में से बोला पब्लिक को भी हम बेचेंगे, कितने बेच दिए? बारह हजार पब्लिक को बेचेंगे, और उसको भी जो बेचने वाले हैं ना हम, वो बीस रुपए के हिसाब से, तो उससे कितना रिकवर हो जाएगा? दो लाख चालीस हजार। ये मेरे पास आने वाला है कैश, जो कि मेरी बैलेंस शीट के अंदर एड ऑन होने वाला है। ये अब भी मेरे पास शेयर बच गए, और कितने बच गए ये करने के बाद भी? पैंसठ में से बारह निकाल दोगे तो फिफ्टी थ्री थाउजेंड बचे हुए हैं। ये क्या है हमारा? स्टिल ऑथराइज कैपिटल है ये, ठीक है। ये क्या है? ऑथराइज, क्योंकि स्टार्टिंग में क्वेश्चन ने क्या कहा था जी, हमारा ऑथराइज कैपिटल कितना होगा? पंद्रह लाख। अब इसने कहा था हमारा ऑथराइज कैपिटल पंद्रह लाख है, जिसमें से कुछ शेयर किसको दे दिए गए हमारे, कुछ शेयर आप देखोगे तो हमने किसको दे दिए, कुछ शेयर्स हमने दे दिए इसको, और कुछ शेयर्स मैंने दे दिए इसको। जो नंबरिंग की हम बात करें तो नंबरिंग आप निकाल सकते हो, यहाँ पे नंबरिंग ये है और यहाँ पे नंबरिंग ये है, यही दोनों नंबर को मैंने मिला के फिर बैलेंस बताया था कि इतने बच गए हैं। और इसके बाद फाइनली पता चला कि पब्लिक को हमने इशू कितने कर दिए, बारह हजार, और बैलेंस बच गया हमारा जो कि अभी तक इशू नहीं हुआ। दैट्स मीन ये क्या है सर, ये ऑथराइज कैपिटल का हिस्सा बचा हुआ है। समझ में आया शेयर का सारा कहानी? चलिए आगे कहता है, बस क्वेश्चन में pass necessary journal entry books transfer by balance sheet A S fourteen nature of merger. आगे क्वेश्चन बोल भी देता है नेचर ऑफ मर्जर है। नेचर ऑफ मर्जर की सबसे खास बात क्या है, हम स्टार्टिंग से एंट्री करते जाते हैं। अरे क्वेश्चन कहाँ चले गया, क्वेश्चन नंबर था ये ट्वेल्व, एक मिनट।
सर क्वेश्चन भेज देते, क्वेश्चन मैं अभी भेजूँगा, बुक मैंने कहा था आपको ले लो रितु, क्वेश्चन भेजता हूं मैं, पहले मैं क्वेश्चन तो मैंने पढ़ा है। अब सारे एसेट्स सारे लाइबिलिटी लेने पड़ेंगे मुझे। अब कंपनी कौन लेगा, ये कंपनी, ये कंपनी पी क्यू लिमिटेड क्या करेगा, सारे एसेट्स ले लेगा और सारे लाइबिलिटी ले लेगा सामने वाले कंपनी का। अब हमारे पास सामने वाला कंपनी का मतलब कौन सा, एक पी लिमिटेड का ले लेगा और एक क्यू लिमिटेड, दोनों के एसेट्स और लाइबिलिटी जो हम एंट्री करते थे वही एंट्री करेंगे। पहले बिजनेस परचेज टू पीसी, ठीक है ना, आपका सबसे पहले क्या करेंगे हम, बिजनेस परचेज पीसी, उसके बाद सारे एसेट्स को एक्वायर करेंगे, उसके बाद पीसी को डिस्चार्ज करेंगे। गुडविल की एंट्री है तो ठीक, डिबेंचर है तो डिबेंचर को हम एक्सचेंज करेंगे, बस यही एंट्री इसके अंदर होना है। तो सर मर्जर में कहाँ है, जब मैं क्वेश्चन करूंगा तो वहां मैं डिफरेंस बताऊंगा कि मर्जर कहाँ पे आएगा। चलिए नेक्स्ट पार्ट पे चलते हैं, इसकी एंट्री के ऊपर चलते हैं। Entry, entry number one, first entry क्या होगा हमारा, business purchase account debit to, to क्या आएगा, लिक्विडेशन। सर टू लिक्विडेशन में कितने बिजनेस परचेज करें, बीइंग वही रहेगा, मैं यहाँ कैलकुलेशन दिखा देता हूँ। तो सर कैलकुलेशन की बात करें तो ग्यारह और पच कितने हो गए, तो सर आपने कहा कि ये सत्रह लाख हो गया, ग्यारह लाख कितने थे, ग्यारह लाख था हमारा पचास हजार, ग्यारह लाख पचास हजार एक कंपनी का और पाँच लाख पचास हजार एक कंपनी का, तो टोटल सर हमने सत्रह लाख रुपए का कंपनी दोनों खरीद लिया है एक नई कंपनी ने। ठीक है, दूसरी एंट्री सारे एसेट्स खरीदेंगे। अब सारे एसेट्स में दोनों कंपनी के एसेट्स लेने होंगे, ठीक है ना। तो आप एक एक करके बताइए, सबसे पहले एसेट्स में, हाँ हाँ ऐड कर करके बताएंगे और मैं दिखाता जाऊंगा, ठीक है। तो एसेट्स पे आ जाते हैं, सबसे पहले बात करते हैं गुडविल। तो जो गुडविल है दोनों कंपनी का ले लेंगे हम। गुडविल, सर गुडविल कितने कितने का है, एक का कितना है, एक लाख एक कंपनी का और प्लस बीस हजार एक कंपनी का, तो टोटल गुडविल हमारे पास आ गया एक लाख। और क्या है बताइए, लैंड एंड बिल्डिंग कितने कितने, फोर पॉइंट एट लाख एक कंपनी का और 2.8 लाख एक कंपनी का, सात लाख साठ हजार, साठ हजार, ये डॉट लग गया, चलो कोई नहीं, सात लाख साठ हजार। सर और कोई एसेट्स है? प्लांट एंड मशीनरी, किसी की बुक वैल्यू बताई नहीं कि मार्केट वैल्यू क्या है, तो हम सेम वैल्यू पे एक्वायर करने वाले हैं। थ्री लाख, एक लाख साठ हजार, अच्छा सेवन, एक लाख सात हजार, वन जीरो सेवन लाख, कितने हो गए? चार लाख सात हजार रुपए। चलिए और क्या है? फर्नीचर, फर्नीचर कितने का? एक लाख, अच्छा अच्छा अलग अलग है, एक का एक लाख है प्लस सिक्सटी थाउजेंड, तो एक लाख साठ हजार। और क्या है? इन्वेस्टमेंट, कितने हैं इन्वेस्टमेंट? कितने? एक लाख प्लस प्लस एक लाख यानी दो लाख। स्टॉक पे आ जाते हैं, स्टॉक कितने का है? एक लाख प्लस अस्सी हजार रुपए, एक लाख अस्सी हजार। और क्या है? डेटर, कितने कितने का? अस्सी हजार प्लस सत्तर हजार, डेढ़ लाख। और क्या है? बैंक भी है, कितने? बीस हजार प्लस, एक बात बताना, हमने बैंक से कुछ शेयर भी इशू करे थे जो बन रहा था हमारा दो चालीस, क्या यहाँ पे उसे कंसिडर करेंगे? नहीं, यहाँ पे नहीं होगा, क्योंकि ये तो पुरानी कंपनी के एसेट टेक ओवर कर रहे हैं, और वो जो बैंक वाला एंट्री आएगा ना, तो वो नई कंपनी ने इशू किए थे, तो वो किस में जाएगा? नई कंपनी में। हम अलग से उस एंट्री को शो कर देंगे कि ये पैसा हमारे पास आया है, यहाँ पे नहीं करना, ठीक है। कितने हो गए? साठ हजार। और बस अब करना है कहाँ? ये हमारा सारा discount on issue preliminary expense का पार्ट है, जो कि हमारा माना जाता है शेयर कैपिटल, ठीक है ना, प्रिलिमिनरी एक्सपेंस का पार्ट है और शेयर कैपिटल का। लाइबिलिटी बताइए आप, डिबेंचर कितने परसेंट? दोनों का टेन है, टेन परसेंट डिबेंचर, दोनों को जोड़ देते हैं तो नब्बे हजार एक कंपनी का और साठ हजार एक कंपनी का, तो टोटल हो गए डेढ़ लाख रुपए। और क्या है? क्रेडिटर, क्रेडिटर की बात करें तो साठ हजार और तीस हजार, कितने का? नब्बे हजार का। और बस अब देखिए यहाँ पे डेबिट साइड का टोटल बता दीजिए आप, आप डेबिट साइड का टोटल बता दीजिए क्या है डेबिट साइड का टोटल। एक पीसी भी है, परचेज कंसिडरेशन भी है सत्रह लाख। डेबिट साइड का टोटल क्या आया? अड़तीस लाख सत्तावन हजार, ठीक है, बहुत ज़्यादा आ गया, देख लो एक बार फिर से, चार सात ग्यारह, एक बार फिर से टोटल कर लो, अड़तीस लाख नहीं साठ हजार है नीचे का। भाई आप सब भी कैलकुलेटर लाओ, कितने? बीस लाख। भाई कैलकुलेटर नहीं लेके आते आप सब ऐसे मौन। बीस लाख सैंतीस, सही से चेक कर लिया, चलिए बीस लाख सैंतीस हजार है, ठीक है। बीस लाख सैंतीस हजार में हमारे पास ये है और ये है, ये है, कहीं ना कहीं तो डिफरेंस आएगा। यहाँ पे डिफरेंस क्या आ रहा है देखिए, कितने का? नाइन्टी सेवन थाउजेंड, ठीक है। अब आप क्वेश्चन को ध्यान से देखिएगा, यानी पहले की बात मैं कर रहा हूं, जैसे डिफरेंस आया, अब यहां पे पता है हम क्या लिखते थे? कैपिटल रिजर्व। एक कंपनी दूसरे कंपनी को कहती थी हमने तुम्हारी कंपनी को सस्ते में खरीद लिया, लेकिन यहां पे तो दोनों ही कंपनी खत्म हो रही है, तो किसी ने एक दूसरे को नहीं खरीदा, खरीदा एक नई कंपनी ने जिस कंपनी का एग्जिस्टेंस नहीं था। सिर्फ यहाँ पे एक तरीके से आप सोचो ना, ध्यान लगाओ ना, तो नाम बदल दिया गया, दो कंपनी को जोड़ दिया गया और नाम को बदल दिया गया।
कई बार ऐसा होता है ना, ब्रांडिंग को बदलने की वजह से और इस तरीके से स्ट्रक्चर करने की वजह से को बड़ा पहुंचता है। एक तो लोगों में अवेयरनेस फैल जाता है। एक बात, एक्सिस बैंक नाम सुना है आप सभी ने? एक्सिस बैंक 2008 में एक्सिस बैंक नहीं था, इसका नाम यूटीआई बैंक हुआ करता था। अब ये यूटीआई बैंक में आने को तैयार डूब ये ये लग रहा था कि इस बैंक का फ्यूचर रहेगा, बाद होने वाला, जैसे बहुत सेम वही यूटी अच्छा नहीं लग रहा, इसने रीब्रांडिंग करा। एक्सिस नंबर थ्री, आपको तीन ही बैंक नॉर्मली याद आएंगे, एक एचडीएफसी बैंक, एक आईसी। तो इसी तरीके से तो नाउ अब हम कैपिटल रिजर्व से नहीं करेंगे इसको, क्योंकि यहां पे किसी कंपनी का फायदा नहीं है। अब यहां पे जो हमारी कंपनी के जो रिजर्व है ना, पुरानी कंपनी के रिजर्व, उसी रिजर्व से इसको मैच करने वाले हैं। तो पुरानी कंपनी में रिजर्व देखिए कितने का पड़ा हुआ था रिजर्व, जनरल रिजर्व है पचास का, सिक्योरिटी प्रीमियम है अस्सी का, नहीं नहीं जनरल रिजर्व कितने का है, एक बीस का है, सिक्योरिटी प्रीमियम कितने का है, दोनों का पचास हजार, और सरप्लस है दोनों का, दोनों का सरप्लस कितने का है, एक तीस। तो आप यहां पे देखेंगे तो इन तीनों में से कोई भी इस्तेमाल कर सकते हैं, ऐसा नहीं है कि आपको यही इस्तेमाल करना है, इन तीनों में से कोई। तो यहां पे मैं जनरल रिजर्व ले लेता हूं। डिफरेंस कितने का आ रहा है, 97। क्या 97 का जनरल रिजर्व है हमारे पास? है, तो कहानी खत्म 97 से, बस। अब कई बार आप बोलते हो सर हम जनरल रिजर्व तो आप सरप्लस ले लीजिए, आप प्रीमियम ले लीजिए, यानी जो भी डिफरेंस आएगा साइड में, और यहां ऑलवेज क्रेडिट साइड में ही डिफरेंस आएगा, और उस डिफरेंस को हम किससे मैच करेंगे, उनके रिजर्व एंड सरप्लस। सीधी बात, रिजर्व एंड सरप्लस का मतलब उसके अंदर बड़े सारे रिजर्व एंड सरप्लस होते हैं। क्या क्या होता है सर, जनरल रिजर्व भी होता है, कैपिटल रिजर्व भी होता है, और साथ के साथ सरप्लस का अमाउंट भी होता है, सिक्योरिटी प्रीमियम भी है, सब उसको लेके जो भी फ्री रिजर्व है मैच। देखो एक तो मैंने जनरल रिजर्व से करा, कुछ बच्चे ऐसा भी कर सकते हैं और बुक में भी किया हो सकता है कि उसने कुछ तो सरप्लस ले लिया और कुछ सिक्योरिटी प्रीमियम ले लिया, समझ रहे हो। और जरूरी नहीं है क्योंकि हमारे पास सरप्लस में पैसा ही नहीं है इतना, कितना पैसा है सरप्लस में देखो एक लाख टोटल। तो और सरप्लस सिक्योरिटी प्रीमियम में पचास हजार है। तो आप बुक के अंदर कुछ बच्चे सॉल्यूशन को देखेंगे तो देखो इसने सरप्लस के अंदर कितना ले लिया है, सैंतालीस हजार, और सिक्योरिटी प्रीमियम का पहले भरपूर इस्तेमाल किया, सिक्योरिटी प्रीमियम ले लिया पचास ही है सिक्योरिटी प्रीमियम में, और चाहिए पैसा इस्तेमाल करने के लिए, तो इसने कहां से निकाल लिया, सरप्लस। मैं चाहता तो यहाँ जनरल रिजर्व भी लिख सकता हूं, मैंने सबको छोड़ दिया और मैंने कहा यार मेरे पास तो जनरल रिजर्व में पैसा है तो मैं जनरल रिजर्व से इसको 97 से मैच करूंगा, टेंशन खत्म। लेकिन प्रायोरिटी बेसिस पे अगर सिक्योरिटी प्रीमियम है तो उसको आपने इस्तेमाल करना है। समझ में आई बात आपको? तो नेचर ऑफ मर्जर के अंदर जो मैंने कहा था कि जब कॉन्सेप्ट स्टार्ट होगा तो ही मैं बताऊंगा, तो नेचर ऑफ मर्जर की कहानी अगर देखी जाए तो बस फर्क इतना ही है कि पहले क्या होता था, डेबिट में निकला करता था गुडविल और क्रेडिट में निकला करता था कैपिटल रिजर्व। अब ऐसा नहीं होगा, जो कैपिटल में है, जो हमारे पास रिजर्व पड़ा हुआ है पुरानी बैलेंस शीट में दोनों का, उसी के नाम से हमारा बैलेंसिंग फिगर को यहाँ पे क्या करना है, मैच। चाहे आपका सिक्योरिटी प्रीमियम हो, चाहे आपका जनरल रिजर्व हो, चाहे आपका सरप्लस हो, कोई भी ले सकते हैं। मैं चाहूं तो यहाँ पे तीनों थोड़ा थोड़ा ले सकता हूं, है ना। सिक्योरिटी प्रीमियम ले लिया बीस हजार, जनरल रिजर्व ले लिया तो जब नई कंपनी की हम करेंगे तो उसके अंदर जनरल रिजर्व हमें शो होगा, कितने का शो होगा, नाइन्टी सेवन थाउजेंड, क्योंकि हम ये मानते हैं कि हमने उनका जनरल रिजर्व भी एक्वायर किया है। डेबिट साइड में बहुत रेयर आता है, डेबिट साइड की कहानी वही है कि डेबिट साइड में भी आएगा तो गुडविल तो दे ही रखा होगा, बहुत कम आएगा। मैं उस डेबिट साइड वाले के लिए अलग से क्वेश्चन एक करके दिखा दूंगा, क्रेडिट वाले का देख लेते हैं। तो नेचर ऑफ मर्जर में देखा आपने क्या चेंजेस है, जितना आए थे सेम डिट्टो वही है, फर्क हमारा यहाँ पे आ गया। आप बुक के अंदर देखोगे जो सॉल्यूशन है, जो बच्चे देख रहे होंगे वहां पे क्या कर रखा है, सरप्लस और कैपिटल रिजर्व, ये सारी चीजें कर रखी है, तो उसकी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। चलिए अगली एंट्री पे चले, यहां तक क्लियर है हर किसी को? अगली एंट्री की बात करते हैं। अब नेक्स्ट एंट्री, पहला हमने बिजनेस परचेज किया, फिर एसेट्स खरीदा, फिर क्या करते हैं, पीसी को डिस्चार्ज। पीसी को डिस्चार्ज करेंगे तो लिक्विडेटर को डेबिट और टू क्या दे दें, इक्विटी शेयर कैपिटल और टू सिक्योरिटी प्रीमियम। ठीक है, ये डायरेक्ट एंट्री आप कर सकते हो। सर इक्विटी शेयर कैपिटल कितने का होगा, चेक कर लीजिए। यहां पे सत्तावन पांच सौ और सत्ताईस कितने हो गए, साढ़े आठ लाख। तो बाकी का रहेगा सिक्योरिटी प्रीमियम। तो साढ़े आठ लाख रुपए यहाँ आ जाएँगे, इसको तो सत्रह ही देने हैं ना, तो साढ़े आठ लाख, एट पॉइंट फाइव लाख, और सिक्योरिटी प्रीमियम भी आ जाएगा eight point five lakh. Sir security premium eight point five lakh कैसा है, एक बार नंबर बता दो कितने हैं, तो ताकि मैं यहाँ पे लिख दूं। नंबर बता दो कितने हैं नंबर। हाँ दोनों शेयर का आ अलग अलग करके दिखा देते हैं इसको। नंबर की बात करें तो एक का है हमारा, एक का था ग्यारह, एक लाख पंद्रह हजार शेयर के नंबर, हाँ दोनों कंपनी के। एक के हैं जी सत्तावन हजार पाँच सौ, एक के हैं सत्तावन पाँच सौ और एक के हैं सत्ताईस, जो कि दोनों का मिला के हो जाता है पिचासी हजार। और पिचासी हजार सर दस रुपए का है फेस वैल्यू, और सर सिक्योरिटी प्रीमियम भी दस का है, तो फेस वैल्यू से दस से मल्टीप्लाई करके हमने पहुंचा दिया यहाँ पे, और सिक्योरिटी प्रीमियम के केस में मल्टीप्लाई करके हमने पहुंचा दिया सिक्योरिटी प्रीमियम में। समझ में आ गई बात आपको? क्या? अच्छा एक जीरो और लगेगा, सत्ताईस पाँच सौ, ठीक है, क्लियर है ये कैसे आया? किसी को डाउट हो रहा सर कैसे ले लिया आपने, तो मैंने बताया जितने शेयर उसका दोनों, क्योंकि दस का शेयर कितने का बेचा गया था, बीस का बेचा गया था, तो मैंने यहाँ पे क्या करा, सिक्योरिटी प्रीमियम ले लिया। आप लिक्विडेटर की बात करें तो मैंने इकट्ठा लिक्विडेटर लिख दिया, आप यहाँ पे भी लिख सकते हैं लिक्विडेटर पी लिक्विडेटर क्यू का, जैसे कि पहले हमने एक ही साथ कर दिया। आप करना चाहते हैं यहाँ पे एंट्री में तो कर सकते हैं, यहाँ पे भी एंट्री अगर, क्योंकि मैंने यहाँ एक ही लिक्विडेटर ले लिया, ब्रैकेट में लिख देते हैं यहाँ पे पी प्लस क्यू, कहानी खत्म, पी प्लस क्यू दोनों का है, एग्जामिनर समझ जाएगा। या अलग अलग करना चाहते हैं जैसे बुक्स वगैरह में करा हुआ होता है तो आप ऐसे भी कर सकते हैं। आगे एक्सपेंस की बात करता है, एक्सपेंस कितने का पेमेंट किया था उसने, दस हजार रुपए का एक्सपेंस का पेमेंट किया था, तो दस हजार रुपए का पेमेंट करेंगे हम तो हमारे बैंक से पैसा चला जाएगा। तो क्या होगा हमारा liquidation expense, expense to bank. और सर किसने पेमेंट किया था, ये पेमेंट किया था जो न्यू कंपनी बन रही है उसने। तो यहाँ पे ध्यान से सोचा जाए तो ये कंपनी उसने पेमेंट किया है, तो ये उसके लिए क्या माना जाएगा, खर्चा। तो पहले तो हम गुडविल कर देते थे क्योंकि एक्वायर कर रहा है, यहाँ पे मर्जर वाला है तो गुडविल वाली बात नहीं है और ना ही कैपिटल रिजर्व वाली बात है, तो यहाँ उसी के रिजर्व एंड सरप्लस से मैच करेंगे। आप चेक करिए क्या दस हजार रुपये हमारे जो जनरल रिजर्व में है, मैं इससे कर दूंगा इसको, क्या कर दूंगा मैं, जनरल रिजर्व को कम कर दूंगा, general reserve to to liquidation expense. यानी अब देखा जाए तो हमारे कंपनी के जो जाएगा वहां पे 97 की जगह पे 87 लेके जाऊंगा मैं।
बताइए कोई डाउट इसमें? आ, वॉइस क्लियर नहीं आ रही, वॉइस क्लियर नहीं आ रही, चेक कर लेते हैं। वॉइस क्लियर मेरे पास तो क्लियर शो हो रही है, आप फिर से देखिए। चलिए मैं एक बार दोबारा कनेक्ट करता हूँ। अब देखिए ठीक है, ये फटाफट ठीक है। चलिए अगले पॉइंट पे चलते हैं। अब देखा मैंने यहाँ पे सरप्लस नहीं लिया, क्या नहीं लिया, जो हमारे पास है उससे, क्योंकि अब ये सारी चीजें मेरी हैं और मेरी का मतलब न्यू कंपनी के। अब मुझे जो भी करना है इसी में से करना है, किसी को एसेट्स देना है यहीं से उठा के दूँगा, ठीक है। अब हमने क्या करा था, शेयर्स एप्लीकेशन इशू किया था 240 का, उसकी एक एंट्री कर देते हैं। 240 का जो हमने शेयर इशू किया था तो उसकी अलग से एंट्री करनी है, ठीक है ना। तो अलग से एंट्री कर देते हैं, बस हमारा क्वेश्चन खत्म। फिर क्या करना है, बैलेंस शीट बनाना है। चलिए तो मैं दो एंट्री होना चाहिए वैसे, वैसे दो एंट्री क्या होता है, bank account debit to share application, share application to equity share to security premium. मैं डायरेक्ट कर देता हूँ, डायरेक्ट भी कर सकते हैं हम, जैसे बैंक अकाउंट डेबिट 240, 240, इसको थोड़ा और कम कर दें साइज, है ना, टू इक्विटी शेयर कैपिटल, और टू अगेन कह रहा हूं मैं, इस शॉर्ट में कर रहा हूं मैं, आप एग्जाम में पूरा करिएगा। समझ में आया क्यों हुआ ये, यानी एप्लीकेशन तो आपको 240 था तो यहाँ पे 120 ये आ जाएगा। फिर अगेन बच्चों को कंफ्यूजन होगा सर 120 कैसे आया, तो आप ध्यान से देखिए पीछे एग्जाम्पल के अंदर मैंने बताया था पब्लिक को इशू किए कितने के, 20 के, 20 में से 10 रुपए तो फेस वैल्यू में चला जाएगा और 10 रुपए कहाँ चला जाएगा, सिक्योरिटी प्रीमियम में चला जाएगा। तो ऐसे देखा जाए तो 1,20,000 चले गया शेयर कैपिटल में और 1,20,000 चला गया सिक्योरिटी प्रीमियम के अंदर। तो ये हमारा सारा का सारा एंट्री हो जाता है यहाँ पे डन। अब हमें क्या करना है, अब हमें करना है आगे बैलेंस शीट। तो बैलेंस शीट की बात करेंगे। यहां तक किसी को कोई परेशानी, कोई समस्या नहीं? फटाफट बैलेंस शीट, बैलेंस शीट क्या बनेगी, दो चार आइटम है बैलेंस शीट में, मैं वहीं पे ऐड करके दिखा दूँगा। फटाफट मैं बना देता हूँ बैलेंस शीट।
चलिए बैलेंस शीट की बात कर रहे हैं हम। बैलेंस शीट में यहाँ पे नोट अगर रिक्वायरमेंट होगा, नहीं तो अमाउंट। अब जो बैलेंस शीट बनेगा किसका, पी एंड क्यू लिमिटेड का बैलेंस शीट है, ठीक है। यहाँ पे क्या लिखते हैं हम, पर्टिकुलर। मैं अगेन कह रहा हूं कि मैं इसकी फॉर्मेटिंग इतने अच्छे से नहीं कर रहा बिकॉज ऑफ कि हमने बैलेंस शीट वाला जो चैप्टर है फाइनेंशियल स्टेटमेंट द कंपनी, वहां पे बड़े ही डिटेल में किया हुआ है, ठीक है ना, वही फॉर्मेटिंग रहेगा। तो सबसे पहला फर्स्ट पार्ट, फर्स्ट पार्ट होता है इक्विटी एंड लाइबिलिटी। उसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट पार्ट पे, number one share holder fund. उसके बाद आ जाते हैं हम नेक्स्ट पार्ट पे। नेक्स्ट पार्ट क्या लिखेंगे हम, ए पार्ट शेयर कैपिटल और B part reserve and surplus. पहले फॉर्मेट कर लेते हैं, ठीक है। अब आ जाते हैं अगेन हम बी पार्ट पे, सेकंड पार्ट। क्या नॉन करंट लाइबिलिटी है? अरे डिबेंचर तो हमने किया ही नहीं, डिबेंचर दिए थे ना, कुछ बोला ही नहीं था, नई कंपनी में डिबेंचर नहीं था, तो एक एंट्री कर देना। वैसे एंट्री होनी चाहिए कि old debenture to new debenture, मानेंगे पुराने डिबेंचर होल्डर को हमने नई डिबेंचर दे दिए, ठीक है। तो नॉन करंट लाइबिलिटी इसके अंदर आ जाएगा हमारा क्या सर, इसके अंदर आ जाएगा हमारा A part long term borrowing, ठीक है। इसके बाद नंबर तीन पे चलते हैं। नंबर तीन है हमारा करंट लाइबिलिटी। करंट लाइबिलिटी की अगर हम बात करें तो आ जाते हैं, चलिए ए पार्ट। ए पार्ट क्या है हमारा, क्या क्या था करंट लाइबिलिटी में? क्रेडिटर यानी ट्रेड पेबल, और कुछ था नहीं था, खत्म। चलिए यहाँ क्या आ जाएगा हमारा टोटल। अब आ जाते हैं एसेट्स पे। एसेट्स की बात करते हैं तो point number two assets. Assets में दो ही पार्ट होते हैं हमारे। कौन कौन से दो पार्ट होते हैं हमारे? दो पार्ट का नाम है number one non current asset, adjust कर लेंगे, और नंबर दो क्या था, करंट एसेट्स, ठीक है। चलिए इसके अंदर आ जाते हैं, पहला ए पार्ट आ जाएगा हमारा पी पी E property plant equipment, इसके लिए मैं नोट बना लूंगा। और इसी के अंदर आ जाता है हमारा बी पार्ट इंटेंजिबल, इसके लिए भी नोट बना लेंगे इंटेंजिबल के लिए। करंट एसेट्स में बताइए क्या क्या है, इन्वेंट्री, ए पार्ट इन्वेंट्री, और एक मिनट थोड़ा सा इसे छोटा करते हैं, ठीक है, दोबारा इसे लिख देते हैं साफ साफ, थोड़ा हटा ही देते हैं इसको। एसेट से मैं दोबारा लिख देता हूँ, सेकंड पार्ट एसेट। अब एसेट्स के अंदर था हमारा first part non current assets और सेकंड पार्ट करंट एसेट्स। इसके अंदर हमारे पार्ट है A part PPE property plant equipment और B part intangible assets, intangible asset, ठीक है। करंट एसेट्स में ए पार्ट, अब इन्वेस्टमेंट जब कुछ ना बोला हो तो ऑलवेज लॉन्ग टर्म काउंट करना है। इन्वेस्टमेंट है क्या? इन्वेस्टमेंट है तो ऑलवेज लॉन्ग टर्म काउंट करना है। तो सर यहाँ पे थोड़ा सा और स्पेस बनाना पड़ेगा। चलिए ये आ गया C part non current investment. और क्या है बी में? ट्रेड रिसीवेबल। सी में cash and cash and cash equivalent. और क्या है? कैश इक्विवेलेंट, ठीक है। थोड़ा और ऊपर ले जाते हैं क्योंकि कंपनी का नाम देख के तो फायदा नहीं है कोई और पर्टिकुलर, ठीक है। ये आ गया टोटल। चलिए फटाफट से हम क्या करेंगे, टोटल करते जाएंगे और लिखते जाएंगे। लिखते हैं सबसे पहले शेयर कैपिटल। शेयर कैपिटल की बात करें तो मैंने बताया था कितने इशू कर दिए हैं वो आएगा। नोट बनाना चाहते हो तो नोट वैसे ही बनाना है, ऑथराइज कैपिटल, इशूड कैपिटल वो। तो इशू की बात करें तो कितने का इशू हो गया था सर? सत्रह लाख, सॉरी साढ़े आठ लाख का तो एक इशू किया था हमने उनको, पुराने को, और एक बीस का एक इशू किया था। मैं फेस वैल्यू ही कंसिडर करूंगा यहाँ पे। तो कितने हो गए टोटल? आठ लाख बासठ हजार। चलिए रिजर्व एंड सरप्लस के लिए नोट बना लेते हैं। नौ लाख सत्तर हजार, nine seventy. Reserve and surplus के लिए नोट बना लेते हैं sir. Sir reserve and surplus के लिए नोट क्यों? क्योंकि इसमें एडजस्टमेंट था सरप्लस के लिए। सबसे पहले हमारे पास जीआर आया, जीआर कितने का आया? नाइन्टी सेवन का आया था। माइनस कर दिया हमने एक्सपेंस पेड करके, कितने, कितने का? दस हजार, और प्लस कर दिया सिक्योरिटी प्रीमियम, क्या कह रहे हो? और ओल्ड जनरल रिजर्व जो हमने यहाँ एक्वायर किया वही लेंगे, पुराने को नहीं करना कुछ भी हमें। जो हमने लिया है सिर्फ उसी को कंसीडर किया जाएगा, ना तो पुराना इक्विटी शेयर ना तो कुछ। अब सिक्योरिटी प्रीमियम, सिक्योरिटी प्रीमियम देखो तीन तीन जगह से आया। एक जो पी लिमिटेड से वसूला मैंने, एक क्यू लिमिटेड से वसूला और एक और पब्लिक से भी लिया। तो सिक्योरिटी प्रीमियम तीनों का लिख देते हैं। तीनों का अगर मैं लिखूं सिक्योरिटी प्रीमियम तो बताइए क्या क्या होगा सिक्योरिटी प्रीमियम। मैंने एक क्यू लिमिटेड से वसूला था सर, कहाँ पे वसूला था? एक तो ये है सिक्योरिटी प्रीमियम, कितने? आठ पचास, ठीक है। तो सर आठ पचास, और एक पब्लिक से लिया था कितने का? एक बीस। तो सिक्योरिटी प्रीमियम में कितने आ गए? नौ लाख सत्तर हजार, बस, और तो कुछ है नहीं, ये माइनस में है। तो आप बताइए कितने हो गए? ये सात सत्तानवे हजार है, ये नाइन्टी सेवन थाउजेंड है, ये नाइन सेवेंटी नहीं है। बताइए कितने का आ गया? दस लाख। इसलिए मैंने इसके लिए नोट अलग से कर दिया, थोड़ा सा था लेंदी, तो ये लीजिए यहाँ पे लिख दिया नोट नंबर वन लिख देते हैं, दस लाख, ठीक है। अब sir land and long term borrowing में तो डिबेंचर ही है, तो डिबेंचर है तो डिबेंचर को जोड़ के जो पिछला है हम लिख देते हैं। सर पिछला डिबेंचर आपने जोड़ के बताया तो था डेढ़ लाख रुपए का, तो वही डेढ़ लाख उठा के यहाँ लिख देते हैं डिबेंचर डेढ़ लाख का, अलग से नहीं कर रहे इसको। सर और क्या जाएगा, हमें उसकी बैलेंस शीट से मतलब नहीं है, जो जो खरीदा है उससे मतलब है। और क्या है हमारे पास सर? क्रेडिटर आ जाता है, क्रेडिटर नब्बे हज़ार का, इसमें कोई कमी बढ़ती हुई नहीं है, तो आ जाइए नब्बे हज़ार का क्रेडिटर है, तो क्रेडिटर पे आ जाते हैं फिर से।
समझ में आ रहा है? ये लो नब्बे हजार। पुरानी बैलेंस शीट में क्या है उससे मतलब नहीं है, जो चीजें हमने खरीद ली है, जो ले ली है, वही तो रखेंगे अपनी बैलेंस शीट में। चलिए और तो कुछ है नहीं, टोटल कर लेते हैं इसका। अब एसेट्स भी ले लेते हैं एक बार सारा। एसेट्स में पीपीई में देखा जाए तो क्या लिया जाएगा, ये, ये तीन चीजें। इसके लिए मैं नोट बना देता हूं, नोट नंबर टू किसके लिए, पीपीई, समझ में आ जाए ताकि, और आपको एग्जाम में, एग्जाम में तो देखो सबका ही बनाना है। सबसे पहले क्या था हमारा सर, लैंड एंड बिल्डिंग, कितने का, दोनों का ऐड कर दिया। देखिए मैंने यहाँ ऐड करके दिखा रखा है तो इसलिए मैं वहीं पे ले जाता हूँ, सात लाख साठ हजार सीधा, सात लाख साठ हजार ये था दोनों। और क्या था, प्लांट एंड मशीनरी भी था क्या, और सर प्लांट एंड मशीनरी और फर्नीचर है, प्लांट एंड मशीनरी और क्या है, furniture. Sir plant and machinery कितने का बताइए, चार लाख साठ हजार, सेवन था है ना, जीरो सेवन, और फर्नीचर वन सिक्सटी, बस और तो कोई नहीं था। फिक्स एसेट्स ऐड करिए, तेरह लाख, तेरह लाख सत्ताईस हजार रुपए। सर तेरह लाख सत्ताईस हजार नोट नंबर टू के आगे लिख देंगे तेरह लाख। और गुडविल देखो तो मैंने यहाँ टोटल कर रखा था, मैं सीधा उठा लूंगा। गुडविल अमाउंट हमारा क्या है, एक बीस, तो आ जाएगा हमारा एक लाख बीस हजार इंटेंजिबल एसेट्स में। चलिए नॉन करंट इन्वेस्टमेंट भी डायरेक्ट यहीं से उठा लेते हैं। नॉन करंट इन्वेस्टमेंट हमारा दो लाख का है तो दो लाख रुपए मैंने यहीं पे ले लिया। और सर क्या करने वाले, इन्वेंट्री भी वहीं से पिक कर लेंगे। इन्वेंट्री हमने टोटल करा हुआ है और इन्वेंट्री हमारा स्टॉक के नाम से लिखा है एक अस्सी, एक अस्सी। इन्वेंट्री के बाद ट्रेड रिसीवेबल, डेटर एक पचास, डेटर एक लाख पचास हजार। कैश हैंड, इसका वर्किंग नोट करके बता देता हूं मैं क्या है हमारा ये, cash and cash equivalent, cash and cash equivalent. Sir क्या क्या आएगा, नंबर वन हमारे पास पुराना कैश कितने का पड़ा हुआ था वो ले लेते हैं। सर साठ हजार रुपये का था कैश, कैश हमारे पास ऑलरेडी था सिक्सटी का, जिसमें से पेमेंट कर दिया हमने लिक्विडेशन एक्सपेंस को दस हजार रुपए का माइनस, और जिसमें से हमारे पास आया भी इक्विटी शेयर कैपिटल से कितने का, टू फोर्टी का, तो सर कितने का बच गया, कितने का, टू नाइन्टी, टू नाइन्टी का, तो यही टू नाइन्टी यहाँ लिखना है सर, टू नाइन्टी। अब दोनों साइड का टोटल करिए, अगर ठीक आता है तो टू नाइन्टी। अब इसका टोटल क्या आ रहा है, बाईस सड़सठ, यही इसका आना चाहिए। चेक करिए इसको भी। बैलेंस शीट बोला था क्वेश्चन में, प्रिपेयर बैलेंस शीट भी करना है। बाईस लाख सड़सठ हजार। तो, तो आप देखोगे ना, compare to nature of merger आसान है, कंपेयर करें ऑब्जॉर्प्शन वाले से, तो ये आसान है क्योंकि फटाफट से जुड़ जाएगा, इसमें ज़्यादा एडजस्टमेंट होगा ही नहीं, बस ज़्यादा से ज़्यादा क्या कर सकता है, मार्केट वैल्यू इतने का इतने का हो गया बस, और सब कुछ गिवन है। लेकिन इसी नहीं गिवन होता, इसी का मतलब परचेज कंसिडरेशन, तो हम क्या करते, तो हम या तो नेट पेमेंट हिसाब से निकालते, अभी भी जो हमने निकाला है नेट पेमेंट मेथड के हिसाब से ही यूज किया है कि हमें पता था इतना देंगे इसको इतना देंगे, या कुछ नहीं पता चल रहा तो उसकी एसेट्स उसकी लाइबिलिटी माइनस करा, पीसी निकाला और शेयर, ठीक है। तो ये हमारा बुक्स ऑफ बायर में देखा of absorption, nature of merger खत्म हुआ। अगली क्लास, अगली क्लास से हम स्टार्ट क्या करेंगे सर, अगली क्लास से जैसे कि कल क्लास है जो उसके अंदर कल भी क्लास रखूंगा, कल संडे है ना, कल भी क्लास रखूंगा। कल वाली क्लास में मैं करवाऊंगा आपका बुक्स ऑफ बायर की कर रहे थे, सेलर क्या क्या एंट्री करेगा, क्या क्या बुक्स बनाएगा, बस उसका एक क्वेश्चन देखेंगे और क्लियर हो जाएगा हमें सारा कॉन्सेप्ट। उसके अंदर जर्नल एंट्री नहीं है, उसके अंदर लेजर्स बनेंगे। लेजर किसका सर, रियलाइजेशन अकाउंट बनेगा क्योंकि सेलर तो बंद कर रहा है अपनी दुकान को, और लिक्विडेशन और बैंक वगैरह एक्सेट्रा एक्सेट्रा बनेगा। चलिए फटाफट से एग्जाम में तो देखो कुछ भी आ सकता है, हम ये नहीं कह सकते कि एग्जाम में क्या नहीं आता है।